सिर्फ दो दिन में आपके सरीर की सभी बंदनसों को खोल देगा ये सिर्फ एक इलास दोस्तो आज की इस वडियो में हम आपको एक ऐसे चमतकारी नुस्खे को बना कर दिखाएंगे जो सिर से लेकर पैर तक आपके सरीर की हरत रहें की ब्लोकनस, हरत रहें की बंदनस को खोल देगा और आपके पूरे सरीर को बिलकुल निरोगी बना देगा ऐसा चमतकारी नुस्खा है ये दोस्तो आज की समय में आप जिस भी व्यक्ति को देखो या तो वो कोलोस्टोल की समस्य से परिसान है या उसको हार्ट ब्लोकेज है या फिर उसको हार्ट इटेक आने का डर है लेकिन दोस्तो आज की इस व्यक्ति में हम आपको एक ऐसे चमतकारी नुस्खे को बना कर दिखाएंगे यदि आप उसका एक चमच पानी में उबालकर पीते हैं तब आपके सरीर की सभी त्रहें की बंदनस खुल जाएंगे सिरफ ये नुस्खा दो दिन में इसके साकरात्मक रिजल्ट आपको दिखाई देंगे और आपकी AD से लेकर चोटी तक की सभी बंदनसों का इलाज है दोस्तो इस नुस्खे को लेने से आपका यदि बैड कोलोस्टोल आपके सरीर में बढ़ा हुआ है तो ये आपके बैड कोलोस्टोल को कम करने का काम करेगा आपको इस kolostol के बढ़ने की समस्या से बचाएगा और आपके सिरे में अच्छे kolostol की मातरा को बढ़ाएगा जिससे आपकी इस बिमारी का इलाज हो जाएगा दोस्तो यदि आपके हाट में ब्लोकेज है और आप अपने इस heart की blockage का इलाज करना चाहते हैं। इसको खोलना चाहते हैं। तब भी दोस्तों ये नुस्खा आपके लिए एक रामबान ओच्टी है। और आपके heart की blockage को खोलने का काम करेगा। दोस्तों क्या आपको heart attack के आने का डर है या आप अपने दिल को मस्बूत बिमारीं से बचे रहेंगे इतना ही नहीं दोष्टो जड़ी आपको मुटापे की समस्चे तो ये नुस्खा आपके पेट की चरवी को मक्खन की तरह पिंगलाने का काम करेगा और आपको बिल्कुल सलीम और फिट बनाएगा आपके सरीर में यदि कैल्सियम की कमी है तो ये कैल्सियम की कमी कभी इलाज करेगा और आपके सरीर की हडियों को मजबूत बना देगा क्यों इसमें मुझूद विटामिन A और B2 आपकी हडियों को मजबुद बनाने और इस दर्द जो जोडों का दर्द होता है गठिया का दर्द होता है कंदे कमर हाथ का दर्द होता है उससे आपको बचाने का काम करेगा ऐसा है ये जमतकारी नुस्खा और दोस्तो इस नुस्खे की जो बनाने की जो मुखे समगरी हैं वो है दोस्तो जीरा और दोस्तो जीरे के बारे में कौन नहीं चानता जीरा एक बहतरीन एंटुक्जंट है और साथ ही यह सूजन को कम करने और मासपेश्यों को अराम पहुँचाने में बहुत अधिक कारगर है इसमें फाइबर भी पाय दोस्तो यह पेट से लेकर दिल तक की आपके स्रेर की हर बीमारी का इलाज करने की समता रखता है तो चले दोस्तो जानते हैं कि आपने इस नुस्खे को अपने घर पर बनाना कैसे है इसके लिए आपको तीन समगरी चाहिए पहला चाहिए जीरा दूसरा चाहिए आपको पैड़र विनेगर आप जानते हैं इस नुस्खे को बनाने की विधी दोस्तो आपने क्या करना हैं दो गिलास पानी लेकर एक बरतन में डाल कर आग पर उबलने के लिए रख देना है जैसे कि यह हमने रख दिया अब आप और आप इसको तब तक उबालना है जब तक की प्रियोग बिना च्छाने ही करें, अब आप इसको एक गिलास में डाल लें, और अब आपने इसमें डालना है एक चमच सहद, जैसे कि ये हमने इसमें एक चमच सहद डाल दिया, अब आपने इसमें डालना है एपल साइडर विनेगर, आप एपल साइडर विनेगर एक से लेक तब आप देखेंगे कि आपके सरीर की हरत रहें की बंदनस खुल जाएगी, आपका मोटापा कंट्रोल में आ जाएगा, कैल्सियम की कमी दूर हो जाएगी, आपको इस जोड़ों के दर्द का सामना नहीं करना पड़ेगा, इसके इलावा भी आपको पेट के रोगों से बचा और फिर देखेंगे कैसे आपके सरीर की हरत रहें की बंदनस खुल जाएगी, और आपके सरीर में रोगों से लड़ने की सक्ति भी बहुत अधिक बढ़ जाएगी, जिससे आप बहुत रहें की बीमारियों से बचे रहेंगे, तो दोस्तो यह थी हमारी वडियो, अगर आप को हमारी वडियो अच्छी लगे, तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए, इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, और सब्सक्राइबर बटन के साथ, जो बैल का आइकोन है, उसको भी दबा दीजिए, ताकि आपको हमारी सबी आने वाली वड इपकेशन आते रहे, धन्यवाद दोस्तों